प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड परीक्षाएं 2021 से संबंधित। तो दोस्तों आज शाम की बहुत ही बड़ी अपडेट सामने निकल कर आई है। तो दोस्तों 30 लाख कैंडिडेटों को, 30 लाख छात्रों को राहत मिलने वाली है। दोस्तों प्रमोट को लेकर उच्च स्तरीय बैठक का निर्णय आने वाला है और दोस्तों यूपी बोर्ड का अंतिम निर्णय और दोस्तों अहम फैसला क्या आया है वह इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों 10वीं और 12वीं की परीक्षाएँ रद्द हो गई है और दोस्तों 10वीं के छात्रों को प्रमोट को लेकर फैसला आया है। तो दोस्तों इस वीडियो के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें, जिससे कि इस वीडियो की संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सके। और दोस्तों यूपी बोर्ड परीक्षाएं 2021 से संबंधित परीक्षाओं से संबंधित सटीक जानकारी और दोस्तों सबसे पहले जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट जरूर करें, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों चलते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों यहाँ पे दे रखा है जल्दी ही प्रमोट किए जाएंगे यूपी बोर्ड 10वीं के लाखों छात्र, जानिए क्या है पूरी बात। दोस्तों यहाँ से आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों सार क्या है, यूपी बोर्ड 10वीं के परीक्षार्थियों को कर सकता है प्रमोट, लगभग 30 लाख के करीब छात्रों को होगा इसका फायदा, यानी कि दोस्तों 30 लाख छात्रों को इसका फायदा होने वाला है। तो दोस्तों इसकी विस्तार पूर्वक हम जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। यूपी बोर्ड जल्दी ही हाई स्कूल की परीक्षाओं में शामिल होने वाले लाखों छात्रों को सीबीएसई बोर्ड की तरह प्रमोट कर सकता है। इसके लिए उसने अपनी तैयारियां करनी भी शुरू कर दी है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद के सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों से छह माही यानी कि अर्धवार्षिक और प्री बोर्ड एग्जाम का प्राप्तांक व पूर्णांक परिषद की वेबसाइट पर अपलोड करने के संबंध में एक सूचना जारी की है। यह सूचना 18 मई यानी कि मंगलवार की शाम तक अनिवार्य रूप से देनी होगी, यानी कि इसके बाद में इस संबंध में यूपी बोर्ड द्वारा जल्द ही कोई बड़ा निर्णय लेने के आसार होंगे। यानी कि दोस्तों जो अर्धवार्षिक और आपके प्री बोर्ड की एग्जाम है उनके प्राप्तांक और पूर्णांक के आधार पर ही आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा और यानी कि आपको प्रमोट किया जाएगा। और दोस्तों प्रमोटेशन का फायदा आपको 30 लाख छात्रों को मिलने वाला है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद द्वारा इस साल आयोजित की जाने वाली 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं को पहले त्रिस्तरीय पंचायती चुनाव और फिर बढ़ते कोरोना महामारी के प्रकोप के कारण तारीखों में बदलाव और परिवर्तन करने पड़ रहे थे, जिससे बोर्ड छात्रों के सामने लगातार असामंजस्य की स्थिति बनी हुई थी। लेकिन अब शायद यूपी बोर्ड ने भी केंद्रीय बोर्ड की तर्ज पर दसवीं के परीक्षार्थियों को प्रमोट करने का मन बना लिया है, जिसके चलते बोर्ड के सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने उच्च स्तरीय आदेशों के बाद नोटिस जारी कर सभी प्रधानाचार्यों को छमाही और प्री बोर्ड परीक्षाओं के प्राप्तांक और पूर्णांक बोर्ड की वेबसाइट पर अतिशीघ्र अपलोड करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। साथ ही यह भी कहा गया है कि यदि कोई विद्यालय ऐसा नहीं करता है तो इसके लिए पूरी तरह से जिले के जिला विद्यालय निरीक्षक जिम्मेदार होंगे। और दोस्तों बता दें कि इस वर्ष यूपी बोर्ड हाई स्कूल में लगभग 30 लाख के करीब स्टूडेंट्स एग्जाम में शामिल होने वाले थे, जिन्हें इस बात का सीधा फायदा मिल सकता है। इंटर के स्टूडेंट जारी रखेंगे अपनी तैयारी। हालांकि बोर्ड द्वारा इंटर की परीक्षाओं के संबंध में अभी तक ऐसा कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है कि इसलिए यूपी बोर्ड बारहवीं के छात्रों को चाहिए कि वे अपनी तैयारी सुचारू रूप से जारी रखें। दोस्तों यूपी बोर्ड 2021 की परीक्षाओं से संबंधित सटीक और सबसे पहले जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद में जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट जरूर करें, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त हो सकें। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों और मित्रों के पास से शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.